हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूं। Competition Community के माध्यम से यूट्यूब के द्वारा मैं आपके लिए एक अच्छा प्रोग्राम लेकर आई हूं जिसका नाम है भाषा से रिलेटेड एफटीआर, यानी कि फास्ट ट्रैक रिवीजन, जिसमें एमसीक्यू के माध्यम से जो टॉपिक है वो मैं आपको कवर कराने की कोशिश करूँगी। यानी कि जिस तरह आप टॉपिक अभी देख रहे हैं भाषा बोध व लिपि, इससे संबंधित प्रश्न चाहे वो प्री हो चाहे व्यापम हो, हमेशा आपको भाषा के विकास क्रम से संबंधित प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर एफटीआर हिंदी जो आपको लेकर मैं आपके लिए आई हूँ उसके अंतर्गत एमसीक्यू होंगे और एमसीक्यू में जो ऑप्शंस होंगे उस ऑप्शन के माध्यम से हम टॉपिक को कवर करते हुए चलेंगे। तो आज के पहले लेक्चर वीडियो में भाषा बोध और लिपि से संबंधित प्रश्नों को एमसीक्यू के माध्यम से हम सॉल्व करेंगे। तो पहला एफटीआर जिसका टॉपिक है हमारा भाषा बोध और लिपि। तो चलिए शुरू करते हैं कि क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली बात कि भारत की भाषा को अगर देखा जाए तो भारतीय आर्य भाषा को तीन काल में बांटा गया है। एक है हमारे लिए प्राचीन आर्य भाषा, दूसरी है मध्यकालीन आर्य भाषा और तीसरी है हमारे लिए आधुनिक आर्य भाषा। तो प्राचीन आर्य भाषा क्या थी कि भारत की प्राचीन आर्य भाषा मानी जाती है संस्कृत को। इस संस्कृत का समय कहाँ से कहाँ तक था? 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व का समय आपकी संस्कृत का माना जाता है। इस संस्कृत के इस समय दो प्रकार के रूप थे, एक था हमारे लिए आपका वैदिक संस्कृत और दूसरा था लौकिक संस्कृत। 1500 से 1000 का समय वैदिक संस्कृत का माना जाता है। प्रथम चार वेद को लिखने के लिए, जितने भी हमारे उपनिषद थे उनको लिखने के लिए और हमारे जो धर्म ग्रंथ थे, जितने भी सूत्र थे उनको लिखने के लिए वैदिक संस्कृत का इस्तेमाल किया गया था। और यह वैदिक संस्कृत किसके द्वारा नाम दिया गया था? छांदस के द्वारा यह वैदिक संस्कृत नाम दिया गया था। इसके बाद थोड़े से विकास परंपरा की ओर बढ़े तो 1000 से 500 का समय लौकिक संस्कृत का माना जाता है। तो लोग साधारण आम जन के समझ में आने वाली कठिन संस्कृत का सरल रूप, सहज प्रांजल और एक ऐसा रूप था जिसे हम लौकिक संस्कृत कहते हैं और इसका नाम है जो यास्क पाणिनि के द्वारा दिया गया था। तो जितने भी आपके यास्क पाणिनि के द्वारा जो हमारे लिए आपके अष्टाध्यायी लिखे गए थे उसको प्रथम रूप जो है वो लौकिक संस्कृत में देखने को मिलता है। तो काव्य शास्त्र को, पुराणों को, नाटकों को लिखने के लिए जिस संस्कृत के प्रयोग किए गए वो हमारे लिए वैदिक संस्कृत को छोड़कर लौकिक संस्कृत में लिखा गया, जो पंडितों के लिए उसे क्या कर दिया गया, पंडितों के लिए उसे निर्धारित कर दिए गए। दूसरा समय था मध्यकाल का। मध्यकाल का ऐसा समय जहां पर धार्मिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक परिवर्तन हुए। इस समय स्वयं के द्वारा कृत एक ऐसी भाषा का जन्म हुआ जहां पर हमारे लिए प्राकृत भाषा आती है। ठीक है, प्राकृत भाषा से संबंधित अगर हम बात करेंगे तो प्राकृत का पहला रूप माना जाता है पाली भाषा को। ठीक है, तो पाली भाषा जो भारत की प्रथम देश भाषा कहलाती है, अशोक शिलाखंड हो, उनके आपके जितने भी अशोक के जिस जो शिलाखंड है उसको लिखने के लिए पाली भाषा का प्रयोग किया गया था। साथ ही जितने भी प्रकार के हमारे गौतम बुद्ध के उपदेश में थे, मिलिंद पंज हो, बुद्ध कोश की अष्टकथा, धम्मपद है, त्रिपिटक संग्रह है, तो गौतम के उपदेशों को लिखने के लिए पाली भाषा के प्रयोग किए गए थे। जब संस्कृत का समय था तो तीन प्रकार की क्षेत्रीय बोलियां थी। पाली भाषा का समय आया तो एक प्रकार की क्षेत्रीय बोलियां इसमें विकसित होने लगी। जो संस्कृत के समय में तीन प्रकार के लिंग, तीन प्रकार के वचन, तीन प्रकार के पुरुष थे, मध्यकालीन आर्य भाषा में चीजें सिमटने लगी। और इस समय हमारे पास क्या हुआ, इस समय हमारे पास लिंग जो तीन प्रकार के थे वो दो प्रकार के हो गए और तीन प्रकार के जो वचन थे वो दो प्रकार के वचन में बदल दिए गए। ठीक है, इसी समय स्वयं के द्वारा कृत प्राकृत, जिसका प्रयोग जैन साहित्य से, जैन धर्म से प्रभाव पड़ने की वजह से महावीर के उपदेशों को प्राकृत भाषा में लिखा गया। इसके बाद एक बिगड़ता हुआ रूप आया जहां पर प्राकृत की अगर हम बात करें तो प्राकृत भाषा के अंतर्गत हमारे लिए संस्कृत के वैदिक, लौकिक और पाली का मिश्रण पाया जाता है। लेकिन कहा जाता है कि अपभ्रंश के समय सात प्रकार की जो शाखा है वो हुई थी और सात प्रकार की शाखाओं में क्षेत्रीयता के प्रभाव से इसके सात प्रकार की शाखाओं में क्षेत्रीयता के आधार पर राज्य के अंतर्गत बोली जाने वाली बोलियों को स्थान जो है वो दिया गया था। इन्हीं में से कुछ बोलियों ने साहित्यिक भाषा का दर्जा प्राप्त किया और साहित्यिक महत्व की भाषा बन गई, मध्यकाल की सबसे बड़ी साहित्यिक भाषा बनी। और इन्हीं का एक विकसित रूप आधुनिक काल में देखने को मिलता है, जहां पर आधुनिकता की शुरुआत में 1000 से 1400 ईस्वी, 1400 से 1850, 1850 को आधुनिक आर्य भाषाओं की श्रेणी में रखा जाता है। इसके अंतर्गत शुरुआती दौर में खड़ी बोली रही, खड़ी बोली के बाद में प्रारंभिक हिंदी और हिंदी तक, और यही विकास क्रम है जिससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आते हैं सबसे पहले प्रश्न को जानने के लिए। ठीक है, तो पहला प्रश्न क्या कहता है, उपनिषद तथा वेद लिखा गया है, क्या लौकिक संस्कृत में, क्या वैदिक संस्कृत में, क्या पाली भाषा में या क्या ब्रज भाषा में? तो इस उपनिषद और वेद को वैदिक संस्कृत में लिखा गया है। इसका समय माना जाता है 1500 से 1000 ईसा पूर्व तक। ठीक है, तो ये जो आपके वैदिक संस्कृत है जिसमें वेदों को, उपनिषदों को, धर्म ग्रंथों को, ब्राह्मण सूत्रों को लिखने के लिए इसके प्रयोग थे। लेकिन लौकिक संस्कृत सरल सहज काव्य शास्त्र, पुराणों और नाटकों को लिखने के लिए किया गया। पाली भारत की प्रथम देशभाषा कहलाती है, जिसका प्रमाण मिलता है श्रीलंका के दीपवंश में। यहाँ तक कि आपकी गौतम बुद्ध के सारे उपदेशों को लिखने के लिए त्रिपिटक संग्रह हो, चाहे गौतम बुद्ध के उपदेश हो, प्रथम देशभाषा पाली में लिखा गया है। ब्रज मध्यकाल की साहित्य की ऐसी भाषा थी जो ब्रज के क्षेत्र में कृष्ण से संबंधित रचनाओं को रचने के लिए सूरदास के द्वारा जो है इसका प्रयोग किया गया था। रसखान हो, सूरदास हो, उनके द्वारा ब्रज के क्षेत्र के ब्रज मंडल के अंतर्गत कृष्ण संबंधी भक्ति काल के सगुण मार्ग की धारा में कृष्णाश्रय शाखा को लिखने के लिए ब्रज भाषा के प्रयोग किए जाते थे। तो उपनिषद और वेद लिखा गया है तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, अशोक शिलालेख लिखा गया है क्या प्राकृत भाषा में, क्या प्रथम प्राकृत में, क्या पाली में, या ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों। अब देखिए क्वेश्चन घुमा दिया है, ठीक है। सबसे पहली बात कि प्राकृत का पहला रूप कहलाती है पाली। पाली को भारत की प्रथम देशभाषा कही जाती है। इसका प्रमाण श्रीलंका के दीपवंश में मिलता है। अशोक स्तंभ में जिसमें लिखा गया है उसको लिखने के लिए जिस भाषा के प्रयोग किए गए थे वह पाली भाषा थी। गौतम बुद्ध के उपदेशों को धम्मपद, मिलिंद पंज हो, बुद्ध कोश की अष्टकथा हो, या आपके जितने भी त्रिपिटक संग्रह हो, उनके संग्रहों को लिखने के लिए पाली भाषा के प्रयोग किए गए थे। तो यहाँ पर ऑप्शन में आपको नजर आ रहा है कि पाली है, ठीक है, लेकिन ऑप्शन बी देखिए प्रथम प्राकृत, तो मैंने अभी बताया कि प्राकृत का प्रथम रूप पाली को कही जाती है, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि अशोक शिलालेख को प्रथम प्राकृत भाषा में लिखा गया जिसे हम पाली के नाम से कहते हैं, और ऑप्शन दिया है बी और सी दोनों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पहाड़ी और गढ़वाली बोली आती है, ठीक है, पहाड़ी और गढ़वाली बोली किस में आती है? तो ध्यान से समझने वाली बात है कि पहाड़ी और गढ़वाली किसके अंतर्गत आती है। तो जब आपकी अपभ्रंश की शाखाओं में बांटा गया भारतीय भाषाओं को, तो बोलियों की विविधता से देखने को मिलता है कि पहाड़ी क्षेत्र में खस भाषा के प्रयोग किए जाते थे। खस जिसे हम दर्द भाषा भी कहते हैं, तो पहाड़ी क्षेत्र में जो प्रयोग होने वाली भाषा है उसे खस या दर्द भाषा कहते हैं। जो वहाँ पर पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं उनके द्वारा बोले जाने वाली बोलियां खस अपभ्रंश के अंतर्गत आती हैं, जिसमें गढ़वाली, कुमायूनी, नेपाली, हिमाचली, मंडियाली आदि बोलियां आती हैं। तो प्रश्न ने क्या पूछा है कि पहाड़ी और गढ़वाली बोली किसके अंतर्गत आती है? क्या वो शौरसेनी में आती है, क्या वो खस में आती है, कि मागधी में आती है, कि पैशाची? अब ये जितनी भी हैं यह अपभ्रंश की शाखाएं हैं बेटा, ठीक है ना। अपभ्रंश की सात शाखाओं में पश्चिम की ओर व्याप्त थी शौरसेनी, पश्चिम की ओर व्याप्त थी शौरसेनी, जिसके अंतर्गत राजस्थानी, ब्रजभाषा, बुंदेली, बांगरू, खड़ी बोली, कन्नौजी और ये सारी बोलियां आती थी। इन्हीं में से राजस्थान प्रांत में वीरता से संबंधित गाथाओं को लिखने के लिए, राजपूताना से संबंधित रचनाओं को रचने के लिए राजस्थानी का प्रयोग किया गया। मीराबाई की रचनाएं भी राजस्थानी भाषा में थी। आपके बीसल देव रासो, खुम्माण रासो, ये जितनी भी थी सब राजस्थानी भाषा में, ठीक है। उसी अनुसार ब्रजमंडल में, ब्रज के क्षेत्र में बोली जाने वाली थी ब्रज भाषा। रसखान जैसे कवि, सूरदास जैसे कवि हैं जिन्होंने ब्रज भाषा का प्रयोग किया। बुंदेलखंड की बुंदेली और हरियाणा की ओर उसे बांगरू या कहते हैं, और उसी रूप में खड़ी बोली जो दिल्ली, मेरठ, सहारनपुर की ओर बोली जाती है उसे खड़ी बोली कहा जाता है, और कन्नौज प्रांत की कन्नौजी। तो पश्चिम की ओर थी हमारे लिए आपकी शौरसेनी, और भारत के पूर्व के हिस्से में थी हमारे लिए मागधी। इस मागध प्रांत के अंतर्गत अगर देखा जाए तो मागधी का प्रभाव हुआ है, और कुछ लोगों का कहना है कि मागधी ही पाली भाषा है। मगध साम्राज्य के होने की वजह से पाली भाषा के प्रभाव से उसे मागधी का भी नाम दिया जाता है, क्योंकि मगध में उत्पत्ति हुई इसलिए मागधी कहते हैं। और उसी के क्षेत्र में आती है आपकी बिहारी, उड़िया, असमिया और बांग्ला, ठीक है।
दूसरी बात, और ऑप्शन क्या दिया है? ऑप्शन दिया है आपको पैशाची। पैशाची की अगर हम बात करते हैं तो पैशाची में आती है पंजाब, लहंदा और उसी प्रकार पंजाबी, लहंदा, जितने भी आपकी हरियाणा उधर के क्षेत्र की ओर आती हैं। और एक दिया हुआ है ऑप्शन में आपको, आपका दिया हुआ है मागधी, जो मैंने आपको बताया। तो पहाड़ी और गढ़वाली किस बोली के अंतर्गत आती है? तो शौरसेनी नहीं आती क्योंकि पश्चिम की ओर थी, जो आपकी मागधी है वो नहीं आती क्योंकि पूर्व की ओर थी, पैशाची नहीं आती क्योंकि वो आपके उत्तर पश्चिम की ओर थी, ठीक है। लेकिन पहाड़ी भाषाओं को प्रयोग होने के लिए गढ़वाली और पहा आपके कुमायूनी, ये हिमाचली सब आपकी खस भाषा के अंतर्गत आती हैं। अगला क्वेश्चन कहता है काव्य शास्त्र को लिखने हेतु प्रयोग होता था संस्कृत का, वैदिक का, लौकिक का या पाली का। तो काव्य शास्त्रों को लिखने के लिए अब देखिए संस्कृत भाषा के प्रयोग तो थे, इसलिए कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको दे दिया गया है आपका संस्कृत। लेकिन ध्यान रखिएगा कि संस्कृत की दो शाखाएं थी, जिसमें से वेद उपनिषद को लिखने के लिए वैदिक संस्कृत के प्रयोग थे, लेकिन ना काव्य शास्त्रों को, नाटकों को, पुराणों को और ग्रंथों के लिए लौकिक संस्कृत का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है? प्राकृत भाषा कहलाती है, क्या यह स्वयंभू है, क्या यह मानक है, क्या यह विकसित है, क्या यह परिनिष्ठित है? तो प्राकृत का मतलब होता है जो स्वयं के द्वारा कृत होती है। लौकिक संस्कृत का सम्मिश्रित वाली एक ऐसी जिसमें क्षेत्रीयता के प्रभाव वाली बोलियां थी, तो स्वयं के द्वारा कृत होने के कारण प्राकृत भाषा को स्वयंभू भाषा कही जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, खड़ी बोली के विकसित रूप कहलाती है, क्या ये कौरवी है, क्या ये हिंदी है, क्या ये बांगरू है या कोई नहीं? तो कुरुख जनपद के आसपास बोले जाने की वजह से उसे हम कौरवी कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात, बांगरू यानी कि जिसमें आपके हरियाणा और राजस्थान के, पंजाब के कुछ शब्दों का मिश्रण होता है, इसलिए वह बांगरू कहलाती है। लेकिन वर्तमान समय में जो हम हिंदी पढ़ते हैं वह किसका विकसित रूप है? तो खड़ी बोली के विकसित रूप को हम पढ़ते हैं हिंदी के तौर पर। तो इसका आंसर है आपका खड़ी बोली का विकसित रूप हिंदी कहलाती है। लेकिन अगर कहा जाए कि खड़ी बोली को और किस नाम से पुकारते हैं, तो खड़ी बोली को कोई जाटू कहता है, कोई हरियाणवी कहता है, कोई आपकी आपके जो है वो मर्दानी भाषा कहता है, कोई इसे कौरवी कहता है, ठीक है। तो ये आपके विकसित रूप को हिंदी कही जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर, ये सबसे ज़्यादा परीक्षा में सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है। सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न अगर कोई है तो वो है हिंदी भाषा का विकास क्रम। हर परीक्षाओं में लगातार अभी आप देखेंगे तो चाहे व्यापम हो चाहे वो cgpsc हो, आपको भाषा के विकास क्रम से संबंधित प्रश्न छोटी से छोटी परीक्षा में, बड़ी से बड़ी परीक्षा के प्रश्न पत्र में पूछा जाता है। कहता है हिंदी का विकास क्रम है, ऑप्शन ए पाली, प्राकृत, खड़ी बोली, हिंदी और साधुकड़ी। ऑप्शन बी कहता है संस्कृत, पाली, प्राकृत, हिंदी, अपभ्रंश। ऑप्शन सी कहता है संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश, खड़ी बोली, हिंदी। ऑप्शन डी कहता है संस्कृत, अपभ्रंश, खड़ी बोली, हिंदी और अवहट्ट। ठीक है, अब इसका आंसर क्या होगा?
इसका होगा आंसर आपका होगा हमारे लिए आपकी प्राकृत। अब आप बोलेंगे कि क्यों, तो ध्यान से समझने वाली बात है कि हम इसे कैसे समझेंगे। तो देखने वाली बात है कि इसके विकास क्रम में देखा जाए तो हमारे विकास क्रम में प्राचीन आर्य भाषा की है हमारे लिए संस्कृत, फिर है हमारे लिए आपकी पाली, फिर आता है प्राकृत, फिर आता है अपभ्रंश। अपभ्रंश क्या एक बिगड़ता हुआ रूप है जो अपने रास्ते से हटता हुआ नजर आता है, जिसे अपभ्रष्ट या अवहट्ट कहते हैं। तो मध्यकाल की अंतिम रूप और आधुनिक काल की प्रथम स्वरूप, तो मध्यकाल और आपके आधुनिक काल के मध्य की कड़ी मानी जाती है अवहट्ट को। अवहट्ट के बाद में एक संत कबीर थे आपके, उनकी जो भाषा थी जिसमें संस्कृत, पाली, प्राकृत, अरबी, फारसी का मिश्रण था, पंचमेल खिचड़ी के तरह उनके भाषा प्रयोग माने जाते थे, जिसे हम साधु कड़ी भाषा कहते हैं। इस साधु कड़ी के बाद में देखा जाए तो आपकी आती खड़ी बोली, और खड़ी बोली के बाद में आती है आपकी प्रारंभिक हिंदी, देन आफ्टर आती है आपकी हिंदी। अब यहाँ पर क्वेश्चन ने क्या पूछ लिया है, क्वेश्चन ने आपका एक ऑप्शन जो है वो अलग कर दिया है। ऑप्शन ने दिया है पाली, प्राकृत, खड़ी बोली, हिंदी, साधु कड़ी, तो ये बिल्कुल नहीं हो सकता। संस्कृत के बाद पाली लिया है, ठीक है, हिंदी लिया है, ठीक है, परंतु यहाँ पर उसने खड़ी बोली को जो है वो अपभ्रंश यहाँ अगर होता, हिंदी यहाँ होता तो हम लेते, परंतु क्रम गलत है। चौथे ऑप्शन की अगर बात करते हैं, संस्कृत के बाद में इसने पाली प्राकृत ना लेकर के चलिए अपभ्रंश को ले लिया है, अपभ्रंश के बाद खड़ी बोली हिंदी, लेकिन अंत में इन्होंने जो अवहट्ट ले लिया है यह भी गलत है। लेकिन यहाँ ऑप्शन नंबर सी में संस्कृत के बाद में पाली प्राकृत, अपभ्रंश, फिर खड़ी बोली, फिर हिंदी, यह इसका एक निश्चित विकास। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले आती है आपकी संस्कृत, फिर आती है आपकी पाली, फिर आती है प्राकृत, फिर अपभ्रंश, फिर आती है आपकी अवहट्ट, फिर आती है आपकी साधुक्कड़ी, अगर बहुत डेप्थ में देखा जाए तो इसके बाद खड़ी बोली, फिर आती है आपकी प्रारंभिक हिंदी, देन आफ्टर आती है आपकी हिंदी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर एट, हिंदी क्षेत्र में आने वाला राज्य है, क्या बिहार है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है या सभी? अब आप कहेंगे कि हिंदी क्षेत्र क्या होते हैं। जब भारतीय भाषाओं को संविधान की धारा तीन सौ तिरालीस अनुच्छेद एक भाग सत्रह के अनुसार राजभाषा से संबंधित अनुबंध जब किए गए थे तो भारत के अंदर जितनी भी बोलियां थी उनको आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। और भारतीय संविधान की उस धारा के अनुसार चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ये कहा गया कि भारत के अंदर अगर किसी भाषा का प्रयोग प्रशासनिक कार्य के लिए होगा तो प्रथम भाषा होगी हमारे लिए आपकी हिंदी, जो राजभाषा के तौर पर प्रयोग की जाएगी, और दूसरी भाषा होगी हमारी अंग्रेजी। उस प्रथम राजभाषा को लिखने के लिए जिस लिपि का प्रयोग किया जाएगा वो देवनागरी होगी, और द्वितीय राजभाषा के लिए जो लिपि होगी वो आपकी आंग्ल की, आपकी रोमन लिपि होगी। ऐसी सिचुएशन में भारत का वो क्षेत्र जहां अपने प्रशासनिक कार्यों के संपादन के लिए अगर वह अपनी प्रथम भाषा हिंदी का प्रयोग करता है तो ऐसे क्षेत्रों को हिंदी क्षेत्र कहा जाता है।
और ऐसे क्षेत्र जो अपने राज्य की भाषा को प्राथमिकता देकर प्रशासकीय कार्य के लिए संपादित करता है, वहाँ हिंदी द्वितीय भाषा बन जाती है। तो जिन क्षेत्रों में प्रथम राजभाषा के तौर पर प्रशासनिक कार्यों में हिंदी का प्रयोग है तो उस क्षेत्र को हिंदी क्षेत्र कहेंगे। तो कह रहा है क्या बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश या सभी, तो इसमें आएगा आपका सभी। तो यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, हरियाणा, दिल्ली और इसी प्रकार अगर हम मेरठ कहते हैं या आपके एग्जाम्पल के तौर पर कहते हैं राजस्थान जैसा प्रांत, तो राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, हिमाचल प्रदेश, ये उत्तराखंड, ये ऐसे क्षेत्र विशेष हैं। दिल्ली, ये ऐसे क्षेत्र हैं जो प्रशासनिक कार्य में हिंदी का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए सभी क्षेत्र हिंदी क्षेत्र की श्रेणी में आते हैं। अब कहता है हिंदी को कितने वर्ग में बांटा गया है? तो जब भारतीय संविधान के अनुसार भाषा संबंधी अनुबंध किए गए थे तो जितने प्रकार की बोलियां भारतवर्ष में बोली जाती, अब ये बोलियां कहाँ से आई? अपभ्रंश के सात प्रकार की जो शाखाएं थी, पश्चिमी शौरसेनी, पूर्वी मागधी, मध्य में अर्धमागधी, पैशाची, ब्राचड़, खस, महाराष्ट्री, ये सात प्रकार की जो आपकी अपभ्रंश की शाखाएं थी उसके अंतर्गत बोलियां थी, उस बोलियों के अंतर्गत उपबोलियां थी। तो किसी भी भाषा का सबसे प्रारंभिक रूप कहलाती है हमारे लिए बोली। उसी बोलियों को जिसमें से कुछ बोलियों ने साहित्यिक महत्व के लिए अपना स्थान बना लिया, तो उन उपबोलियों को और साहित्यिक महत्व की भाषाओं को उपभाषा या विभाषा कही गई। तो उस आधार पर हिंदी को पांच वर्ग में बांटा गया, क्योंकि दक्षिण भारत में हमारे लिए दक्षिण भारतीय भाषाएं हैं, पूर्वी भारत में बांग्ला, उड़िया, असमिया है, और इसी प्रकार अगर देखा जाए तो पश्चिम की ओर हमारे लिए अगर जाते तो मराठी है या पंजाबी है। तो इन्हीं सभी को मिलाते हुए वो क्षेत्र विशेष जहाँ हिंदी के प्रयोग होते हैं, तो हिंदी को कितने वर्ग में बांटा गया? तो हिंदी को पांच वर्ग में बांटा गया है। एक आती है हमारे लिए पूर्वी हिंदी, इस पूर्वी हिंदी में छत्तीसगढ़ी, अवधी और बघेली है। एक आती है हमारे लिए पश्चिमी हिंदी, इस पश्चिमी हिंदी में ब्रजभाषा, बुंदेली, बांगरू, खड़ी बोली, कन्नौजी आती है, ठीक है। एक आती है हमारे लिए आपकी पूर्वी पश्चिमी, उसी प्रकार आती है आपकी पहाड़ी हिंदी, तो गढ़वाली, कुमायूनी, हिमाचली, नेपाली, मंडियाली, ये पहाड़ी हिंदी में आती है। एक आती है हमारी बिहारी हिंदी, तो भोजपुरी, मगही, मैथिली आती है इसमें आपकी बिहारी हिंदी में। तो पूर्वी, पश्चिमी, पहाड़ी और बिहारी हिंदी। और एक आती है राजस्थान प्रांत में आपकी राजस्थानी हिंदी, तो इसके अंतर्गत जयपुरी, मेवाड़ी है ना, गढ़वाली, इसी जयपुरी, मेवाती, मालवी, ढूंढाड़ी, झारसाही, बागड़ी, इस तरह सत्तर से ज़्यादा प्रकार की उपबोलियां इसके अंतर्गत बोली जाती है। अब टेन नंबर का क्वेश्चन कहते हैं कि राजस्थानी हिंदी में आने वाली बोली है क्या? गढ़वाली, हाड़ौती, जाटू या मंडियाली? तो ध्यान रखें कि जाटू हरियाणा और आपके राजस्थान के कटु मिश्रण वाली है, मंडियाली आपकी पहाड़ी क्षेत्र में बोली जाती है, आपकी गढ़वाली पहाड़ी क्षेत्र में बोली जाती है, लेकिन हाड़ौती, ढूंढाड़ी, मारवाड़ी, जयपुरी है ना, ये आपकी जितनी है वो राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आती है। और इस तरह दस प्रश्न यहाँ पर आपके हो जाते हैं आपकी भाषा से संबंधित। अगला हम देखते हैं आपकी लिपि।
लिपि क्या होती है? किसी भी भाषा को लिखने का ढंग, तरीका, कायदा जो है वो लिपि कहलाती है, ठीक है। किसी भी मौखिक उच्चारण में सुनाई देने वाली भाषा को यदि किसी एक सांकेतिक आड़े तिरछे खड़े वक्र आकार देकर उसे लिख दिया जाता है, जिससे वह सुनाई देने वाला पक्ष अब दिखाई देने लगता है, तो वह तरीका जिससे लिखा जा रहा है उसे लिपि कहेंगे और वह सांकेतिक चिन्ह जो वर्ण अक्षर को प्रस्तुत कर रहे हैं उसे लिपि कहा जाएगा। तो भारत के अंदर सबसे पहली उद्वाचित लिपि, तो कहा जाता है कि वेद धर्म अक्षर ग्राम ज्ञान को संरक्षित रखने के लिए जिस लिपि का जन्म हुआ उसे ब्राह्मी लिपि के नाम से पुकारा गया। ब्राह्मी लिपि के साथ में भारत में मुगल शासकों के आने के साथ साथ यहाँ खरोष्ठी लिपि का भी प्रयोग जो है वो किया जाता था। अब इसी ब्राह्मी का विकास भारत में बड़ी तीव्र गति से हुआ और चारों दिशाओं में ब्राह्मी लिपि का जन्म जो है वो विकसित होते गया। तो कहा जाता है कि ब्राह्मी लिपि की अगर हम बात करें तो दक्षिण भारत में जो लिपि प्रयोग की जाती थी उसे दक्षिण ब्राह्मी लिपि कहा जाता है। इस दक्षिण भारतीय लिपियों को जिस लिपि में लिखा जाता है उस लिपि को द्रविड़ लिपि कहा जाता है। तो दक्षिण भारतीय भाषाओं में तमिल लिपि जो वट्टेलुत्तु में लिखी जाती है, मलयालम जो ग्रंथ लिपि में लिखी जाती है, तेलुगु में लिखी जाने वाली लिपि को तेलुगु लिपि और कन्नड़ लिपि उसी प्रकार कदम्ब लिपि के नाम से पुकारा जाता है। तो दक्षिण भारतीय भाषाएं तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, इन्हीं में से आपके जो तमिल है उसे सभी भाषाओं की, दक्षिण भारतीय भाषाओं की जननी माना जाता है और सबसे ज़्यादा संस्कृत के शब्द अगर कहीं मिलते हैं तो दक्षिण भारतीय भाषाओं में देखने को मिलते हैं। लेकिन उत्तर भारत की अगर हम लिपि की बात करें तो 350 ईस्वी तक हम उत्तर ब्राह्मी का प्रयोग करते थे। कहा जाता है इस समय ब्रह्म वेद ज्ञान को सुरक्षित रखने के लिए इसका प्रयोग जो है वो किया जाता है। और वर्तमान में जो हम देवनागरी लिपि का प्रयोग भारतीय भाषाओं को लिखने के लिए करते हैं, यह उत्तर ब्राह्मी यानी कि ब्राह्मी लिपि का सबसे विकसित रूप माना जाता है। उत्तर ब्राह्मी के बाद में जब गुप्त वंश का समय आया तो गुप्त वंश में चौथी पांचवी शताब्दी के समय में संस्कृत को सुरक्षित रखने के लिए जो संस्कृत की वर्णमाला थी, जो श्लोक थे, जो सूत्र थे, उनको सुरक्षित रखने के लिए गुप्त लिपि के इस्तेमाल जो है वो किए जा रहे थे, जिसका समय चौथी पांचवी शताब्दी के समय माना जाता है। इसके बाद जो सिद्ध मातृका लिपि जो छठवीं सातवीं शताब्दी में माना जाता है, कोई इसे सिद्धम लिपि कहते हैं। तो जो आपकी जापान की तंत्र साधना विधि होती है, जिसमें हम फेंगशुई या आपकी जो तंत्र साधना वाली वास्तु वाली चीज़ों को जानते हैं, समझते हैं, वो सब लिखने के लिए माना जाता है कि सिद्ध मातृका लिपि, जिसे सिद्धम लिपि के नाम से जानते हैं, इसी सिद्धम लिपि से विकसित हुई एक ऐसा समय जो कुटिल लिपि का माना जाता है। कहा जाता है कि इस समय जितने भी लिपि थी वो आपकी चौकोर आकार की हुआ करती थी, परंतु जब भोजपत्रों में उसे लिखा जाता था तो वह भोजपत्र में मोड़ते समय अक्षर टूट जाते थे, इसलिए उनके आकार को बदल दिया गया। कोई गोल आकृति बना दिया, कोई त्रिकोण आकृति बता दिया, अपनी सुविधा के अनुसार लिपियों को तोड़ा मरोड़ा जाने लगा। और ऐसा समय आया जो कुटिल लिपि का माना जाता है, समय था आठवीं और नौवीं सदी। तो एक कुटिल ढंग से एक अलग अलग ढंग से जब इसे लिखा जाने लगा तो इस लिपि को कुटिल लिपि कहा जाता है, जिसकी दो शाखाएं हो गई, एक हो गई नागरी लिपि की शाखा और एक बन गई हमारे लिए शारदा लिपि की शाखा। ये जो शारदा लिपि की शाखा थी, भारत के शीर्ष में इसके प्रयोग होते थे, जिसमें पहाड़ी भाषाएं यानी कि गढ़वाली, कुमायूनी, नेपाली, हिमाचली, मंडियाली, सिरमौरी, कोच्चि, कुल्लुई, डोंगरी, करटवारी, चंबा, मंडियाली, जौनसारी, इवन पंजाबी भाषा को लिखने के लिए जो गुरुमुखी का प्रयोग था, और उसी प्रकार कश्मीर की आराध्य देवी के नाम से जो कश्मीरी का नाम पड़ा, जिसे हम शारदा लिपि कहते हैं, वो भारत के शीर्ष में प्रयोग होता था। मध्य का हिस्सा भारत का दो रूप में था, क्योंकि मध्य हिस्सा भारत का चौड़ा है, पश्चिमी भारत और पूर्वी भारत। इस तरह नागरी की दो शाखा हो गई। पूर्व की ओर कहा जाता है कि जो प्राचीन बांग्ला लिपि थी, उसी प्राचीन बांग्ला लिपि से आपकी पूर्वी भारतीय भाषाओं को लिखने के लिए उड़िया, असमिया, मणिपुरी, ठीक है, इसी प्रकार आपकी मैथिली, नेवारी, ब्राह्मणी, करणी, इनको लिखने के लिए आपकी जो लिपि थी पूर्वी भारतीय भाषाओं को लिखने के लिए प्राचीन बांग्ला से जन्म हुआ, इसलिए बांग्ला, उड़िया, असमिया जितनी भी हैं वह पूर्वी नागरी की लिपि में आती हैं। दूसरी बात, पश्चिम की ओर थी हमारे लिए पश्चिम नागरी। इस पश्चिम नागरी में राजस्थानी, गुजराती, कैथी, महाजनी और कहा जाता है नागरी। गुजरात के नागर ब्राह्मणों से इसका संबंध माना जाता है। दूसरी बात कि गुजरात के नागर ब्राह्मणों से इसका संबंध होने के बाद में ब्राह्मणों को एक ऐसा योग्य रूप माना गया कि उन्हें अपने संपूर्ण प्रकार की विद्याओं को लिखने के लिए नागरी लिपि पर लिखने हेतु उन्हें प्रभावित किया गया। कहा जाता है कि उनके द्वारा ही संस्कृत को लिखने के लिए जिसका प्रयोग हुआ था, उसको लिखने के लिए नागरी लिपि का प्रयोग हुआ, क्योंकि देव भाषा है संस्कृत, इसलिए उसको लिखने की वजह से देवनागरी नाम पड़ा। और वर्तमान समय में हम जो हिंदी को लिखते हैं वह हमारी इसी देवनागरी को मानी जाती है। तो उत्तर ब्राह्मी का सिद्ध मातृका कुटिल का सबसे विकसित रूप है देवनागरी। और इसी से संबंधित प्रश्न कैसे होंगे? सबसे पहला कि निम्नलिखित में कौन सी देवनागरी लिपि से पर्याप्त समानता रखती है? इसमें है आपके असमिया, मलयालम, गुजराती या बांग्ला। तो कौन है जो देवनागरी लिपि से पर्याप्त समानता रखती है? तो देखने वाली बात है कि असमिया पूर्व में थी तो पूर्वी नागरी है, मलयालम दक्षिण भारत में थी तो दक्षिण ब्राह्मी लिपि है, और बांग्ला पूर्व में है इसलिए पूर्वी है। लेकिन गुजराती कह रहा है, है ना, तो पश्चिमी नागरी में देवनागरी है तो वही है हमारे लिए गुजराती। तो गुजरात के नागर ब्राह्मणों के द्वारा इसका प्रयोग होने की वजह से नागरी से इसे देवनागरी नाम जो है वो दिया गया। कुटिल लिपि की कितनी शाखाएं थी? क्या दो थी, तीन थी, चार थी या पांच थी? तो कुटिल लिपि की दो प्रकार की शाखा थी, एक थी आपकी नागरी लिपि की शाखा और एक थी आपकी आपकी शारदा लिपि की शाखा। नागरी लिपि की दो शाखा थी, पूर्वी नागरी और पश्चिमी नागरी।
आधुनिक देवनागरी का प्राचीन रूप क्या है? क्या वो खरोष्ठी है, क्या वो ब्राह्मी है, क्या कन्नौजी है या द्रविड़ है? कन्नौजी लिपि होती ही नहीं। द्रविड़ भारतीय भाषाओं में दक्षिण भारत की भाषाओं को लिखने के लिए प्रयोग करता है, इसलिए देवनागरी में द्रविड़ भाषा का प्रयोग नहीं है। दूसरी बात, खरोष्ठी या अरबी फारसी को लिखने के लिए प्रयोग होता है, इसलिए खरोष्ठी भी हमारी आपकी देवनागरी का प्राचीन रूप नहीं है। तो देवनागरी का विकास कहाँ से हुआ है? ब्राह्मी से। तो उत्तर ब्राह्मी से आपकी सिद्ध मातृका, उत्तर ब्राह्मी से गुप्त लिपि, गुप्त लिपि से सिद्ध मातृका, सिद्ध मातृका से कुटिल लिपि, कुटिल लिपि के पश्चिमी नागरी से देवनागरी और वर्तमान में देवनागरी जो है वो आधुनिक भाषाओं को लिखने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न, रोमन निम्नलिखित में से किस भाषा की लिपि है? क्या वह हिंदी को लिखता है, क्या पंजाबी को, रूसी को या अंग्रेजी को? तो रोमन लिपि जो है वह अंग्रेजी भाषा को लिखने के लिए की जाती है, ठीक है। हिंदी जो है आपकी देवनागरी में लिखी जाती है, पंजाबी जो है आपकी आपकी गुरुमुखी में जो है वो लिखी जाती है, ठीक है। तो कहते हैं कि जो रोमन लिपि है इसका प्रयोग न केवल अंग्रेजी को, अन्य अंग विश्व की बहुत सारी भाषाओं को रोमन लिपि में लिखा जाता है। कहा जाता है कि भारत के अंदर जो देवनागरी है इसका प्रयोग भारतीय भाषाओं को लिखने के लिए किया जाता है, न केवल हिंदी को, मराठी, नेपाली, कोंकणी, उसी प्रकार आपकी देख रहे तो गुजराती, आपकी गुजराती लिपि, उसी प्रकार आपकी छत्तीसगढ़ी को भी लिखने के लिए, तो आपकी हिंदी, मराठी, संस्कृत, उसी प्रकार आपकी नेपाली, कोंकणी, छत्तीसगढ़ी को लिखने के लिए आपके रोम, आपकी जो है देवनागरी का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? प्राचीन भारतीय लिपियों में लिपि सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है कौन सी? देवनागरी, ब्राह्मी, रोमन या इनमें से कोई नहीं। तो भारत की प्राचीन भारतीय लिपियों में लिपियों में से सर्वश्रेष्ठ लिपि किसको मानी जाती है? तो सर्वश्रेष्ठ लिपि है जो ब्राह्मी लिपि को मानी जाती है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस भाषा की लिपि ब्राह्मी के दक्षिणी रूप में विकसित हुई है? क्या वो कन्नड़ है, क्या वो पंजाबी है, क्या वो कैथी है, क्या वो राजस्थानी है? तो दक्षिण भारत की भाषाओं को द्रविड़ भाषा कहा जाता है और दक्षिण भारतीय भाषाओं को लिखने के लिए जिस लिपि का प्रयोग किया जाता है उसे द्रविड़ लिपि कहा जाता है। प्रश्न ने क्या पूछा है कि भाषा की लिपि ब्राह्मी के दक्षिणी रूप में कौन सी लिपि को लिखा गया? क्या कन्नड़, पंजाबी, कैथी या राजस्थानी? तो राजस्थान में है राजस्थानी जो पश्चिमी नागरी है, पंजाबी इसको लिखी जाती है गुरुमुखी में जो आपकी शारदा लिपि की शाखा है, कैथी जो आपकी पूर्वी नागरी की शाखा है। तो आपकी दक्षिण भारतीय भाषा कन्नड़ को लिखने के लिए द्रविड़ लिपि का प्रयोग जो है वो किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, लिपि से क्या अभिप्राय है? अभी ये आपको किसी परीक्षा में जो है बेटा पूछा गया था, ठीक है। भाषा के विभिन्न रूप से है कि भाषा को बोलने के रूप से है, कि भाषा को लिखने के चिन्ह से है, या भाषा को लिखने की शैली से है। शैली हर भाषा को लिखने की अलग अलग होती है, जिसके लिए वो एक सांकेतिक चिन्ह का प्रयोग जो है वो करते हैं। तो भाषा की शैली कब प्रयोग की जाती है? जब आपके द्वारा साहित्यिक रचनाओं को जन्म दिया जाए, जब आप किसी कविता की रचना करते हैं, जब किसी आप गद्य लेखन की रचना करते हैं तो आप उसमें शैली का तरीका प्रयोग करते हैं। लेकिन किसी भी भाषा को उच्चारण करते समय जो कान में सुनाई देने वाली ध्वनि है उसको जिस आकृति या चिन्ह से आड़ा, तिरछा, खड़ा और वक्र आकार दिया जाता है, तो वो जो चिन्ह होता है जिससे उस भाषा को पहचाना जाता है, जिस उस भाषा के लिखित रूप के प्रयोग होते हैं, तो लिपि से अभिप्राय है भाषा को लिखने के चिन्ह से। ठीक है। देवनागरी लिपि में किस भाषा को लिखा नहीं जाता? पाली, नेपाली, कोंकणी या असमिया को। तो मैंने भी बताया पाल, संस्कृत, पाली, आपकी नेपाली, कोंकणी, आपकी मराठी, छत्तीसगढ़ी और हिंदी को लिखने के लिए देवनागरी के प्रयोग हैं। लेकिन जो असमिया है वो आसमी लिपि में लिखी जाती है और ये पूर्वी नागरी की शाखा है। तो आपकी संस्कृत, पाली, नेपाली, मराठी, कोंकणी, छत्तीसगढ़ी, इन सबको, हिंदी, इन सबको देवनागरी में लिखते, लेकिन असमिया की भाषा को लिखने के लिए आसमी लिपि का प्रयोग किया जाता है। शारदा लिपि में आने वाली भाषा है, शारदा लिपि में आने वाली भाषा है, क्या गुरुमुखी आती है, कश्मीरी आती है, लहंदा आती है या सभी? तो शारदा लिपि के अंतर्गत गुरुमुखी, कश्मीरी, लहंदा, सिरमौरी, टाकरी, कोच्चि, कुल्लुई, डोंगरी, पहाड़ी, गढ़, आपके जो करटवारी है, चंबा है, जौनसारी है, सब पहाड़ी भाषाओं को लिखने के लिए उस लिपि के प्रयोग होते हैं। और शारदा लिपि का नाम कहते हैं कि कश्मीर की आराध्य देवी की वजह से इसका नाम कश्मीरी और शारदा के नाम से पुकारा जाता है। तो इसका आंसर होगा आपके लिए ऑप्शन नंबर डी, सभी। लास्ट वन क्वेश्चन क्या कहते हैं, दक्षिण भारत की लिपि कहलाती है, क्या सिद्ध मातृका लिपि है, क्या द्रविड़ लिपि है, खरोष्ठी है या सूत्र लिपि है? अब आप कहेंगे कि सिद्ध मातृका लिपि क्या है, मैंने पहले ही बताया कि आपके जो सिद्धों की जो वाणी थी या जो आपके जो सिद्ध थे, जो तंत्र विद्या तांत्रिक क्रियाकलाप थे, उनको लिखने के लिए, उनको सुरक्षित रखने के लिए सिद्धम लिपि यानी कि सिद्ध मातृका का जन्म हुआ। खरोष्ठी अरबी फारसी को कहा जाता है कि जब इसकी शुरुआत थी तो यह भी लेफ्ट टू राइट लिखी जाती थी। चूंकि यह मुगल शासकों के साथ आई थी और यह अपना एक विशेष पहचान बनाते थे, तो धीरे से इसका चेंज कर दिया गया कि वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो यह खरोष्ठी लिपि जिसमें अरबी फारसी को लिखा जाता है, यह दाहिने हाथ से बाएं हाथ की ओर जो है वो लिखी जाती है। और आपकी सूत्र लिपि तो कहा जाता है कि पहले के समय में धागों में गठान बांधकर कोई व्यक्ति अपने संदेश को पहुंचाने का प्रयास करता था, तो इसलिए उसे सूत्र लिपि के नाम से पुकारा जाता था। लेकिन दक्षिण भारतीय भाषाओं को लिखने के लिए जिस लिपि के प्रयोग किए जाते हैं उस लिपि को कही जाती है हमारे लिए आपकी द्रविड़ लिपि। और इस तरह 10 क्वेश्चन आपके एमसीक्यू के माध्यम से भाषा बोध से और 10 क्वेश्चन लिपि के माध्यम से मैंने भाषा और लिपि टॉपिक को कंप्लीट किया। उम्मीद करती हूँ कि परीक्षाओं में अगर आपको किसी भी तरह का प्रश्न पूछा जाए तो आपको किसी प्रकार का भटकाव महसूस ना हो। क्या आप ऐसे ही छोटे-छोटे ट्रिक्स के माध्यम से, एमसीक्यू के माध्यम से पूरी हिंदी के उस पाठ्यक्रम में जहाँ से प्रश्न आपको पूछे जाते हैं जानना चाहते हैं तो जुड़े रहिए। प्रत्येक सोमवार को हिंदी के एफटीआर आपको एमसीक्यू।
के माध्यम से मिलेंगे, जिसमें छोटे-छोटे टॉपिक्स जो है वो परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश मेरे द्वारा की जाएगी। तो अब तक हमसे जुड़े हैं, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए। मेरे सभी बच्चों को मेरे साथ जुड़े रहने के लिए thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।